पोती ने अपने दादा पर रेप करने का आरोप लगाया है। 11 साल की इस बच्ची ने बताया कि दादा पिछले दो सालों से उसका रेप कर रहा है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। वहीं बच्ची को चाइल्ड केयर भेज दिया गया है। शुक्रवार को बच्ची ने कहा, वह चाइल्ड केयर में नहीं रहना चाहती है, उसे बाहर निकलना है और पढ़ाई करके आगे बढ़ना है। यह मामला गायत्री नगर इलाके का है। यहाँ रहने वाली एक लड़की अलका, बदला नाम, का उसी का दादा पिछले दो साल से रेप कर रहा था। अलका ने बताया कि मेरी मां है लखीमपुर में अपने तीसरे पति के साथ रह रही हैं। मैं दूसरे पिता धीरेन्द्र के पिता धर्मेंद्र यादव के घर रह रही थी। मेरी मां मुझे यहाँ छोड़ गई थी। एक दिन रात में दादा धर्मेंद्र हाफ पैंट पहनकर मेरे कमरे में आ गए। घबराकर मैंने पास में सो रही अपनी सौतेली बहन को जगा दिया। तभी घर के सभी लोग जाग गए। जब दादा से पूछा गया तो सबसे कह दिया कि बाथरूम करने उठा था, अंधेरे में गलती से दूसरे कमरे में चला गया। एक दिन दादी किसी रिश्तेदार के घर गई थी। घर में भी कोई नहीं था। तभी दादा बिना कपड़ों के मेरे कमरे में आ गया। विरोध करने पर बोला कि मैं अब बुढ़ा हो गया हूँ, ज्यादा परेशानी नहीं होगी। इसके बाद दादा हर रोज मेरा रेप करने लगे। उनके लिए यह आम बात हो गई। इस बीच 29 जुलाई को एनजीओ रेड ब्रिगेड की हेड उषा विश्वकर्मा अलका के घर उससे मिलने पहुंची थीं। अलका ने बताया, उषा मैम को देख मैं रो पड़ी और पूरी बात उनको बताई। वो मुझे तुरंत अपने साथ चाइल्ड केयर ले आई और दादा के खिलाफ थाने में शिकायत दी।